तो तीन ग्रहों की युति की जहां हम चर्चा कर रहे थे, एक और उसमें वीडियो ऐड करते हैं और बात करते हैं मंगल, चंद्रमा और Ketu की युति की। मंगल, चंद्रमा और Ketu की युति आपके लगन चार्ट में किसी भी भाव में हो सकती है। इस युति के बहुत ही गहरे प्रभाव और परिणाम आप लोगों को देखने को मिलेंगे। देखिए, इस युति में अगर देखा जाए तो मंगल क्योंकि बहुत ही ज़्यादा आक्रामक और बहुत ही ज़्यादा फायरी एनर्जी वाले ग्रह हैं और Ketu हैं वो मंगलवत ही बिहेव करते हैं। ऐसे में यहाँ मंगल का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, अच्छी कंडीशन में होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। नहीं तो आपका मंगल अगर बिगड़ा हुआ है तो Ketu भी निश्चित रूप से यहाँ गलत प्रकार से इफेक्ट देने लगेंगे। और चंद्रमा आपको ऑलरेडी पता है कि चंद्रमा किसी भी अन्य ग्रह से सबसे जल्दी प्रभावित होते हैं। ऐसे में आपका जो मन है, आपकी जो मन स्थिति वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, जिस वजह से आप गुस्से में आकर गलत फैसला लेंगे। आप इवन कभी-कभी अपना खुद का भी नुकसान कर लेंगे अपने किसी गलत फैसले की वजह से, या अपने आप को नुकसान पहुंचा लेंगे फिजिकली और मेंटली भी। तो इस केस में आपका, क्योंकि चंद्रमा है वो मदर के साथ रिलेशनशिप को दर्शाता है, तो इस केस में आपकी मदर के साथ बहुत ज़्यादा ख़राब रिलेशन हो सकते हैं, या जैसा एक्सपेक्टेशन आप अपनी मदर के साथ रख रहे हैं रिलेशनशिप को लेकर, उतना अच्छा आपका जो रिलेशन है वो नहीं रहेगा मदर से। इस केस में अगर देखा जाए तो जातक है वो काफ़ी बार ऐसे इश्यूज फेस कर सकता है जहां पर उसके माइंड में बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी चल रही है किसी भी काम को करने को लेकर कि वास्तव में उसको कौन सी दिशा में जाना चाहिए। अब अगर इस कंजक्शन का संबंध आपके टेंथ हाउस से है तो जातक का जैसे करियर में स्टेबिलिटी कभी भी नहीं रहता और करियर में उतार चढ़ाव भी काफ़ी ज़्यादा आते रहेंगे। इसी प्रकार से ये कंजक्शन आपके जिस भी भाव में है उस भाव से रिलेटेड कार्यों के लिए या उस भाव से रिलेटेड चीज़ों के लिए कन्फ्यूजन बहुत ही ज़्यादा क्रिएट होगा आपके अंदर, क्योंकि आप कभी-कभी बहुत ज़्यादा एनर्जी फील करेंगे अपने अंदर काम करने के लिए और कभी-कभी आप बिल्कुल नकारात्मक हो जाएंगे। तो यहाँ आप पॉजिटिव साइड में जाएं या नेगेटिव साइड में जाएं, ये डिसाइड करना भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कठिन हो जाता है। इसी प्रकार से ये कंजक्शन किसी भी तरह का बहुत ही डीप रिसर्च करने या बहुत ही डीपली सोचने के लिए अच्छा कंजक्शन है, बट ये आपको मेंटली काफ़ी परेशान करके रखेगा हमेशा ही। अब Ketu किसी भी अन्य ग्रह के साथ स्थित होते हैं तो वो उसके एनर्जी सोखने का काम करते हैं। तो यहाँ सबसे जो नेगेटिव इम्पैक्ट है या सबसे ज़्यादा जो नेगेटिव प्रभाव है वो आपके चंद्रमा पर ही पड़ने वाला है। भले ही चंद्रमा थोड़ा दूर भी अगर स्थित हो Ketu से तो भी, तो इस केस में आपको हमेशा मेडिटेशन वगैरह पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। आपको अपना मेंटल पीस तलाशना है जब भी ये कंजक्शन हो तो। इसी प्रकार से ये कंजक्शन आपके जो डोमेस्टिक लाइफ है उसको भी ख़राब कर देता है।
आपका खुद का पर्सनल लाइफ को भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब कर देता है। साथ ही साथ इस कंजक्शन की वजह से वास्तव में आप ये तय नहीं कर पाते कि आपको वास्तव में करना क्या चाहिए और किस प्रकार से प्लानिंग करनी चाहिए आगे के कार्यों के लिए। क्योंकि देखिए मंगल है वो हमारे फिजिकल बॉडी को रिप्रेजेंट करते हैं और फिजिकल बॉडी को जब मंगल रिप्रेजेंट करते हैं तो यहाँ पे आपका जो चंद्रमा है, चंद्रमा आपके मन को रिप्रेजेंट करता है। ऐसे में मंगल जो आपको एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग चाहत दे रहा होता है किसी भी काम को करने के लिए या आपको सफल होने के लिए, उसको बिगाड़ने का काम Ketu करते हैं। तो यहाँ पे आप मंगल को फॉलो करें, ना कि Ketu को। और चंद्रमा तो इन दोनों से ही प्रभावित होंगे। ऐसे में आपको चंद्रमा को कंट्रोल करना पड़ेगा, अपनी जो स्थिति है, मन की जो स्थिति है उसको काफ़ी स्ट्रांग रखना पड़ेगा, आपको सुधारना पड़ेगा। बहुत बार ऐसा होगा जब आप बहुत जल्दीबाजी में डिसीजन ले लेंगे और वो डिसीजन आपके बहुत ज़्यादा खिलाफ जा सकते हैं, आपको उन डिसीजन की वजह से काफ़ी नुकसान हो सकता है। ये डिसीजन आपके ज़मीन जायदाद से संबंधित हो सकते हैं, किसी भी निकटतम आपका जो रिलेटिव्स है उससे रिलेशंस में संबंधित हो सकते हैं। या देखा जाए तो ये जो कंजक्शन है वो आपको बहुत ही ज़्यादा मेंटल पीस तलाशने के लिए कोशिश करवाएगा। तो इस केस में आप हमेशा मेंटली डिप्रेस्ड नजर आएंगे या थोड़ा सा भी काम कर लें तो बहुत ज़्यादा थकान महसूस करने लगेंगे मानसिक रूप से। तो इस कंजक्शन की वजह से आपको मेंटली फिट रखना खुद को बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप ये नहीं कर पाते तो आप फिजिकली भी फिर फिट नहीं रहने वाले हैं, क्योंकि अगर आप मेंटली फिट नहीं है तो आप फिजिकली कुछ ऐसे गलत डिसीजंस ले सकते हैं, या कभी-कभी आप ऐसा कोई काम करेंगे जिसमें आप फालतू की मेहनत किए जा रहे हैं लगातार, बट जब एंड में जब रिजल्ट आएगा तो आपके हाथ कुछ नहीं लगेगा। तो ये एक बहुत ही भयंकर फ्रस्ट्रेशन भी उत्पन्न करने वाली स्थिति है। बट इस कंजक्शन की वजह से आपको बहुत ही ज़्यादा कोई अकल्ट का क्षेत्र है या जहाँ पे बहुत मिस्टीरियस काम होते हैं या जहाँ पे हथियारों से रिलेटेड काम है या आपको कुछ टेक्निकल काम करना पड़ रहा है जहाँ पे, उन क्षेत्रों में ये कंजक्शन आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है। तो आपको इस कंजक्शन को बहुत ज़्यादा नेगेटिव वे में नहीं देखकर बहुत ही पॉजिटिव दृष्टि से देखना चाहिए और आपको ये डिसाइड करना चाहिए कि इस कंजक्शन से आप कैसे अपनी लाइफ को बदल सकते हैं, कैसे इसका लाभ ज़्यादा से ज़्यादा ले सकते हैं।